बिस्मिल्ला रह्मान रहीम, अस्सलाम आलेकुम, वेलकम टो माई चैनल, आज की वीडियो में हम ग्रेड फाइब, इंग्लिश बुक का यूनिट नंबर वन पढ़ेंगे, यूनिट नंबर वन पेशिंस, पेशिंस यनि सब्रो तहम्मुल, बरदाश्ट या जब्त, इस यून को कवर किया था, सेकंड वीडियो में हमने ओरल कम्यूनिकेशन एंड रीडिंग एंड कुरिटिकल थिंकिंग के टॉपिक्स को कवर किया था, आज की वीडियो हम स्टार्ट करेंगी, लैंग्विज फोकस के टॉपिक से, लैंग्विज फोकस, जुबान पे तवज्जो, वोकैबलिरी बिल्डिंग, अलफास की जखीरा अंडोजी, Q1, Read the given words with their meanings, दिये वैल पास को उनके मानी के साथ पड़े, आप नीचे देख सकते हैं, आपको words दिये गए हैं, और उनके साथ ही meanings दिये गए हैं, इनको read करना स्टार्ट करते हैं, Inspiration, meaning a person or thing that motivates, कोई ऐसा शख्स या चीज जो आपको मुतासिर करें, तरगीब दे, Inspiration, a person or thing that motivates, कोई ऐसा शख्स या चीज जो आपको मुतासिर कर दे, Second, Personality, meaning the various aspects of a person's character, the various aspects, मुख्तलिफ पहलू, of a person's character, किसी शख्स के किरदार के, यानि शख्सियत, किसी शख्स के किरदार के मुख्तलिफ पहलू, Personality, the various aspects of a person's character, Third, Honest, meaning the person who always tells truth, यनि इमान्दार, Honest में H silent है, Next, Patience, meaning tolerance, यनि बर्दाष्ट, सबर, Last, betterment, meaning improvement, बहतरी, तो यहाँ पर हमारा words meaning का topic end होता है, Teaching point को read करते हैं, Tell students about the main idea of the paragraph, Ask them to tell answers correctly, Ask students to learn the vocabulary with meanings, Three things, तीन बाते की गई हैं, पहली बात की गई है, topic sentence की topic पर, यह हम पिछली वीडियो में cover कर चुके हैं, Second, इस topic पर बात की गई है, कि बच्चों से कहें कि इसको खुद solve करें, और लास्ट नी कहा गया है, कि बच्चों से कहें कि इस vocabulary को meanings के साथ याद करें, Second, action, and third, describing words, यह separate topics हैं, First है naming words, इनको हम grammar की जुबान में noun कहते हैं, उर्दू में हम इनको ism कहते हैं, Naming words है, या noun है, name of a place, person, or thing, Second, action, इनको हम कहते हैं grammar की जुबान में verbs, और उर्दू में हम इनको कहते हैं fail, Action words और verbs कहते हैं, a word used to describe in action, जिसमें किसी काम का करना दिखाया जाता है, और last है describing words, describing words को हम grammar की जुबान में कहते हैं, adjectives, उर्दू में हम इनको कहते हैं, इसमें shift, और इनको हम define कर सकते हैं, as any word that provides additional information about noun, और a naming word, यनि इस noun और naming word को जो word मजीद बयान करता है, उसके बारे में मजीद explanation हमें provide करता है, उनको हम कहते हैं describing words, इनको मैं आपको example से समझाऊंगी, पहले हम इसको read करते हैं, read the given advertisement carefully, इहतियात से इस इश्टिहार को पढ़िये, advertisement, इश्टिहार, carefully, इहतियात से, find and write two naming, action and describing words each, दो हमें naming words लिखने हैं, दो action words और दो describing words, use them in your own sentences, in your notebook, और फिर उन naming, action and describing words को sentences में यूज़ करना है, अपनी notebook में, इस advertisement को देखते हैं, यहां पर आप देख सकते हैं, आपको एक इश्टिहार दिया गया है, इसके उपर लिखा हुआ है, fruits and vegetables mall, 20% discount at your first purchase, यानि आपकी पहली खरीदारी पर आपको 20% कमी दी जाएगी, get fresh, पाईए ताजा, healthy fruits, सहत बखश, फल, vegetables, सबजियां, delivered, जो के पहुंचाई जाती हैं, on your doorstep, आपके दर्वाजे पर, at low rates, कम कीमत में, with just one call, यानि एक कॉल करने से, आपको घर के दर्वाजे पर, कम कीमत में, ताजा और सहत बखश, fruits and vegetables हम पहुंचा देंगे, ये किसी shop का, जिसका नेम है, fruits and vegetables mall, उसके advertisement है, जोके उन्होंने display की है, और बताया गया है, कि 20% discount भी आपको दिया जाएगा, at your first purchase, यहाँ पर, call का जब कहा गया है, तो number भी साथ में दिया गया है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको कुछ fruits and vegetables दिख रहे होंगे, आप इनको label करें, यह है orange, यह है bell pepper, यह है avocado, यह है carrots, lemon, eggs, tomato, cherries, etc. अब इस advertisement से हमने दो naming words, दो action words और दो describing words ढूण कर, उनको यहाँ पर mention करना है, naming words से start करते हैं, इस statement में देखते हैं के हमारे पास naming words कौन से हैं, fruits, यह name of a thing है, तो इसको हम naming words में लिखेंगे, second, and vegetables, vegetables भी हमारे पास name of a thing है, तो इसको हम naming words में लिखेंगे, action words को फिलाल छोड़ते हैं, describing words की तरफ आते हैं, मैंने mention किया है naming words में, fruits and vegetables, इससे पहले हम देखते हैं, get fresh and healthy fruits and vegetables, यह जो दो words है, यह describe कर रहे हैं, fruits और vegetables को, इसकी quality को बता रहे हैं, कि fruits और vegetables जो हैं, यह fresh और healthy है, describing words को explain करते वक्त मैंने आपको बताया था, कि describing words ऐसे words होते हैं, that provide additional information about naming words, यह नि इन naming words को मजीद describe करते हैं, उसकी quality, उसकी quantity, उसका size, shape वग़रा हमें बताते हैं, तो describing words में हम लिखेंगे, fresh and healthy, अब रहे हैं action words, first है get, get यनि लेना, यह action word है, next हम धूनते हैं इसमें, delivered, यह नि पहुंचाया जाता है आपको, तो इसमें action को दिखाया गया है, इसके लावा एक और action word भी है, हमारे पास, that is call, किसी को call करना, phone करना, यह भी action word है, अब इन naming words, action words, और describing words को sentences में यूज़ करना है, sentences में आपको यही बुक पर जो space दी गई है, उसी पर मैं आपको लखे देती हूँ, यहाँ पर, first word है, हमारे पास, fruits, जो कि हमने naming word में लिखा है, we should eat fresh and healthy fruits, हमें ताजा और सहथ बख्ष फल खाने चाहिए, next है हमारे पास, vegetables, green vegetables, are important for our health, green vegetables हरी सबजियां हमारे सहत के लिए बहुत ज़रूरी है, अब इन दोनों sentences में आप देख सकते हैं, कि मैंने fresh का word भी यूज़ किया है, healthy का word भी यूज़ किया है, यहाँ पर भी health का word मैंने यूज़ किया है, तो आप इनी sentences को naming words और describing words दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, यह आपको याद करने में भी असान रहेगा, तो healthy और fresh यह उसके describing words हैं, अब रहे गए है action words, उनके sentences लिखते हैं, first है get, I get up early in the morning, मैं सुभा जल्ली उठती हूँ, next है delivered, I will deliver this message to you, मैं आप तक ये पैगाम पहुंचा दूँगी, last call, call me when you are free, तो यह हमारे sentences complete हो गए हैं, आपने इन sentences को ऐसे book पे नहीं लिखना, अगर book पे लिखना भी है, लेकिन notebook पे ज़रूर लिखना है इसको, यहाँ पर हमारा vocabulary building का topic end होता है, अब language focus में second topic है, हमारे पास learning to spell, इसको start करते हैं, fill in the missing letters to complete the words, नीचे आपको कुछ words दिख रहे होंगे, इन में कुछ letters missing है, हमने उन letters को fill करना है, ताकि ये words complete हो सके, first, W-O-R-L-D, world, दुनिया, second, C-O-M-P-L-E-T-E, complete, mukammal, next, H-O-N-E-S-T, honest, imaandar, next, T-U-T-H, T-R-U-T-H, truth, satcha-i, next, F-O-R-I-V, dash, F-O-R-G-I-V, e-forgive, maaf करना, last, D-Z-N, D-O-Z-E-N, dozen, यनि, दर्जन, 12, तो यहां पर हमारे पास six words थे, जिन में कुछ letters missing थे, उनको हमने complete किया, first था, W-O-R-L-D, world, दुनिया, second, C-O-M-P-L-E-T-E, complete, मुकमल, third, H-O-N-E-S-T, honest, इमानदार, next, T-R-U-T-H, truth, सच्चाई, next, F-O-R-G-I-B-E, forgive, maaf करना, next, D-O-Z-E-N, dozen, दर्जन, यनि, बारादाने, यहां पर हमारा learning to spell का topic end होता है, आपने इंड words को spellings के साथ याद करना है, आपको जब यह topic दिया गया है learning to spell, इसका मतलब यह है कि जब आपने कोई भी word याद करना है, तो इसको spellings के साथ याद करना है, अब चलते हैं next topic की तरफ, grammar, grammar की portion में first topic है हमारे पास, common and proper nouns, यह topic है nouns के बारे में, noun कहते हैं any naming word, इनके बारे में अभी हम उपर topic में पढ़कर आचुके हैं कि naming words यह nouns क्या है, name of a place, person or anything, अब हम पढ़ेंगे common and proper nouns, इनको उर्दू में कहते हैं, इसमें नकरा, और इसमें मारफा, यह noun की types हैं, read me portion में देखते हैं कि common nouns और proper nouns क्या होते हैं, common nouns are names of a class of people, places, animals or things, for example, boy, school, pencil, etc. इसमें मैं आपको थोड़ी सी addition करवाती हूँ, common nouns are names of a class of people, places, animals or things, in general, यानी आम लोगों, आम जगों, आम जानवरों और आम चीज़ों के नामों को हम common nouns या इसमें नकरा कहते हैं, whereas proper nouns are names of a particular person, place, animal or thing, जबके proper nouns किसी खास शखस, किसी खास जगा, किसी खास जानवर या किसी खास चीज़ के नाम को कहते हैं, जिसको हम उर्दों में इसमें मारफा भी कहते हैं, common nouns में हम general names का जिकर करते हैं, जबके proper nouns में हम particular names का जिकर करते हैं, और pronouns से मुतलिख लिखा गया है कि यह हमेशा capital letter से start होते हैं, ABC हम दो तरह से लिखते हैं, एक small, एक capital, proper nouns का first letter हमेशा capital होगा, for example, मिसाल के तौर पर असलांग, यह अब proper noun है, यहाँ पर आप देख सकते हैं boy, अब जब कहा गया है boy, तो यह है common noun, लेकिन हर boy आजलान नहीं होता, यदि यह particular person है, इसलिए यह proper noun है, और इसका first letter आप देख सकते हैं, यह capital है, next, fasil masjid, अब अगर हम कहें सिर्फ masjid, तो यह common noun है, लेकिन fasil masjid, यह proper noun है, और आप देख सकते हैं, यह capital letter से start हो रहे हैं, the holy Quran, etc., बगएरा बगएरा, holy Quran, बजीद एक खास किताब है, एक particular book है, इसलिए, यह proper noun है, अगर हम कहेंगे, सिर्फ book, तो यह हमारे पास common noun होगा, तो यहां पर हमने common nouns और proper nouns के बारे में पढ़ा, अब यहां से reading स्टार्ट करते हैं, read the given sentences दीवे जुम्लों को पढ़िए, and notice the use of common and proper nouns, और common nouns और proper nouns के इस्तेमाल पर गौर करें, common nouns, यह sentences common nouns के हैं, my grandmother lives in a village, मेरी दादी एक गाउ में रहती है, grandmother यह common name है, village, common name of a place है, तो यहां पर यह common nouns है, second, I made a cake for my mother, cake, mother, यह name of a thing है, यह name of a person है, यह common names है, teaching point को reach करते हैं, explain the concept of naming, action and describing words to students, encourage them to share more examples, ask students to complete the words, learn their meanings and use them in their daily conversation, explain the concepts of common and proper nouns in detail, ask students to share more examples, first point, बात की गई है, इनके बारे में के बच्चों को naming, action and describing words समझाएं, फिर इस topic पर बात की गई है, के बच्चों से कहें के इन words को याद करें, और इनको अपनी daily conversation में यूज किया करें, और लाशकी बात की गई है, common and proper nouns की बारे में, के बच्चों को ये concept अच्छे तरीके से समझाएं, और बच्चों से कहें के इसकी मजीद examples classroom में शेयर करें, अब चलते हैं next page, page number 8 की तरफ, ये common nouns का topic continue है, इसको read करते हैं, यहां पर आपने देखा कि ये सारे जो names है, ये common names है, mountains कोई specific नहीं है कि कौन से mountain की बात की जा रही है, country, countries के अपने names होते हैं, particular name नहीं बताया गया, तो ये सारे common nouns हैं, अब हम पढ़ेंगे proper nouns, अलामा इकबाल is our national poet, अलामा इकबाल, अब specifically name बताया गया है, अलामा इकबाल का कि वो हमारे national poet है, कौमी शायर, यहां पर आपको general knowledge का एक point भी मिल गया है, कि हमारे national poet कौन है, हमारे national poet अलामा इकबाल है, second, they went to the fesal masjid, वो fesal masjid गये, अब यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर जिकर किया गया था, सिर्फ मस्जिद का, जब सिर्फ मस्जिद कह दिया गया है, तो यह common noun बग गया है, लेकिन जब फesal masjid, particular masjid के बारे में बात की गई है, तो यह proper noun बग गया है, निदा reads the holy Quran in the morning, निदा सुबह में, Quran의 मजीद की तिलावत करती है, अब निदा भी particular name of a person है, और holy Quran भी particular name of a book है, मुहम्बद अली जणा is the founder of Pakistan, मुहम्बद अली जणा पाकिस्तान के बानी है, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, particular name of a country है, और particular name of a person है, तो यह है proper noun, यहाँ पर आपको जण्ज नॉलेच का एक दूसरा point में बिल गया है, कि पाकिस्तान के founder कौन है, मुहम्बद अली जणा is the founder of Pakistan, तो यह हमारा topic था common and proper nouns का, नीचे एक activity दी गई है, इसी topic पर उसको solve करते हैं, question number two, underline the nouns in the given sentences, and write whether they are common or proper nouns, हमने underline करना है nouns को, और फिर in blanks में हमने लिखना है, कि आया यह common nouns है या proper nouns है, read करना start करते हैं, we will go to Ravel Lake next week, Ravel Lake name of a place है, अब Ravel Lake एक specific lake की बात की जा रही है, तो यह हमारे पास proper noun है, next, my father is a hard-working man, father, नेम नहीं बताया गया, कि उनका क्या नेम है, या किस के father की बात की जा रही है, तो यह common noun है, it is a huge building, यह name of a place है, अब place building को specify नहीं किया गया, कि किस building की बात की जा रही है, तो यह common noun है, next, इसलामाबाद is a beautiful city, अब city, जो name of a place है, उसको specify किया गया है, कि किस city की बात की जा रही है, इसलामाबाद की, तो यह proper noun है, last, K2 is the highest peak of Pakistan, K2 specific name of a mountain है, K2 एक पहार है, तो यह specifically बताया गया है, कि किस पहार की बात की जा रही है, इस दा highest peak of Pakistan, पाकिस्तान की बुलंतरी चोटी है, यहाँ पर country की नेम को भी specify किया गया है, तो यह दोनों क्या है, इसको हम nouns लिखेंगी, क्योंकि यहाँ पर two nouns है, यह plural बन गया है, इसके साथ मैंने ऐसा एट किया है, यहाँ पर हमारा common and proper nouns का topic end होता है, अब चलते हैं next topic की तरव, grammar की portion में हमने first topic पढ़ा, common and proper nouns की बारे में, अब यह second topic है, countable, uncountable and collective nouns, यह भी हम पढ़ेंगे, nouns, nouns कहते हैं any naming word, name of a place, person or thing, यह nouns की कुछ मजीद types हमारे पास हैं, इनको read करते हैं, first है countable, second uncountable, और third है collective, read में portion में देखते हैं के countable, uncountable and collective nouns क्या हैं, countable nouns are nouns which can be counted, they have plural forms, countable nouns ऐसे nouns हैं जिनको गिना जा सकी, इनकी जम्मा हालत भी होती है, जैसे कि यहाँ पर मैंने आपको बताया, noun and nouns, noun जब एक noun था तो मैंने कहा, noun, लेकिन जब उसको मैंने count किया, कि यह दो हैं, तो मैंने लिखा nouns, यानि ऐसी चीजें जिनको हम count कर सके, उनको हम कहते हैं countable nouns, और इनकी plural form भी होती है, uncountable nouns are nouns which cannot be counted, जबके uncountable nouns ऐसे nouns होते हैं, जिनको हम गिन नहीं सकते, they don't have plural forms, इनकी जमा हालत नहीं होती, plural कहते हैं जमा, for example, मिसाल के तौर पर, rain, बारिश, weather, मौसब, pain, दर्द, अब मैं कहूं बारिश हुई, तो हम बारिश को गिन नहीं सकते, कि उसमें कितने قط्रे आए, या कितना पानी वहा, हाँ, हम टाइम उसका नोट कर सकते हैं, लेकिन हम rain को काउंट नहीं कर सकते, pain, यानी दर्द, दर्द को हम काउंट नहीं कर सकते, weather, मौसम, मौसम को भी हम काउंट नहीं कर सकते, next, collective nouns, collective nouns are names of a group of people, things, or for a collection, collective nouns, ऐसे nouns हैं, जिनमें हम ऐसे अलफास का जिकर करते हैं, जो किसी ग्रुप को शोग करें, जो किसी मजमुए को शोग करें, फिर वो ग्रुप लोगों का भी हो सकता है, जानवरों का भी, चीजों का भी, अब यहां से इसको read करना स्टार्ट करते हैं, दिये वे पैराग्राफ को पढ़िए, और इसमें countable, uncountable, and collective nouns के इस्तेमाल पर गौर करें, हिरा वेंट टु दे शॉपिंग मॉल मिध हर मदर, हिरा अपनी मदर के साथ शॉपिंग मॉल में गई, देर वर मैनी शॉप्स, वहां पर कई सारी दुकाने थी, अब शॉप्स हैं, तो हम शॉप्स को count कर सकते हैं, तो ये countable nouns है, वह उस शॉप्स में गए, ताकि कुछ सबजियां और फल खरीज सके, फूप्स एंड वेजिटेबल्स, ये भी countable nouns हैं, हम फूप्स और वेजिटेबल्स को count कर सकते हैं, फूप्स आप ओरेंजिस उठाएं, आप उसको count कर सकते हैं, वेजिटेबल्स में आप पूटेटो उठाएं, आप उसको count कर सकते हैं, हाँ, कुछ fruits और वेजिटेबल्स ऐसे हैं, जिनको हम count नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पर उसके types की बात की गईगी है, फूर एग्जांपल में कहूँ के उन्होंने औरेंजिस लिए, उन्होंने आपल्स लिए, उन्होंने बनानाज लिए, तो हम इन काउट्स को count कर सकते हैं, इसी तरह अगर में वेजिटेबल्स में कहूँ के उन्होंने चिली लिए, उन्होंने cabbage लिए, बेल पैपर्स लिए, उन्होंने लिए, प्टैटोज लिए, तो हम इनकी टाइप्स को count कर सकते हैं, हिराज मदर बॉट सम उन्होंने कुछ उन्होंने लिए, अब उन्होंने कॉँच को count कर सकते हैं, अब बंच उफ ग्रैप्स, अंगूरों का गुच्छा अब ये है हमारे पास collective noun देखे इसको green green से लिखा गया है blue uncountable nouns है और pink जो हैं तो ये countable nouns है collective noun में first है bunch of grapes bunch क्या है कि अंगूरों का गुच्छा जब हम कहते है bunch तो हमारे mind में आता है कि वो एक bulk में चीज मौजूद होगी grapes का एक गुच्छा होगा and a dozen bananas और एक दरजन केले, अब दरजन हम गिन सकते है दरजन में 12 दाने होते है Hira went to the bookstore, Hira bookstore पर गई, bookstore का count कर सकते है, एक store है दो stores है, तीन है या ज्यादा है and bought a new story book for her friend, और उसने अपनी friend के लिए एक नई कहानी की किताब ली books को भी हम गिन सकते है she also bought a bouquet of flowers उसने फूलों का एक गुलदस्ता लिया अब जब हम कहते है bouquet, तो ये है group of flowers ज़्यादा फूलों लोते हैं इसमें for her father, अपने वालिद के लिए they also enjoy tea tea with chocolate cake in the cafe tea, tea tea को हम count नहीं कर सकते ये uncountable noun है chocolate cake को हम count कर सकते है ये countable noun है cafe, ये shop है, इसको हम count कर सकते है it was a good experience ये अच्छा तजर्बा था अब experience को हम count नहीं कर सकते ये uncountable noun है तो ये हमने पढ़ा countable, uncountable and collective nouns के बारे में teaching point को read करते हैं Explain to students the concept of countable, uncountable and collective nouns in detail. बच्चों को countable, uncountable और collective noun का topic detail से समझाएं. Ask students to share more examples और बच्चों से कहें कि मजीद examples classroom में share करें. Show different pictures or objects to students. Ask them to name or categorize them into countable, uncountable or collective nouns. ये activity है countable, uncountable or collective nouns की. क्या classroom में बच्चों को कुछ चीज़ें दिखाएं और उनसे पूछें कि क्या ये countable है, uncountable or collective nouns है? यनि कि वो किस category में fall करते हैं? अब चलते हैं next page, page number 9 की तरफ. Question number 4. Write three countable, uncountable and collective nouns in your notebook. Then use these nouns in your sentences. यहाँ पर हमने three countable, three uncountable and three collective nouns लिखने हैं. और फिर उनके sentences भी बनाने हैं. पहले nouns लिख लेते हैं, फिर उनके sentences बनाएंगे. First है countable, book, chair, carrots. इसके लावा countable nouns में आप pencils, pen, tables, trees, flowers, etc. काफी कुछ इसमें आ सकता है. अब लिखेंगे three uncountable nouns, rice, oil and lastly, salt. Uncountable nouns में आप इनके लावा sand लिख सकते हैं, sugar लिख सकते हैं, tea लिख सकते हैं, वगएरा वगएरा. Last है collective nouns, crowd, यनी rush. अब जब हम कहते हैं crowd of people, तो rush यनी बहुत सारे लोग वहाँ पर मौजूद थे. Flock, flock कहते हैं परिंदो का जोन. जब आप आसमान में बहुत सारे परिंदो को खटे उड़ते वे देखते हैं, तो उसको flock कहते हैं, और इसमें हम last लिखेंगे class. जब हम कहते है class, तो इसमें four students भी आ सकते हैं, forty students भी आ सकते हैं, यनी group of people को दिखाया जाता है इसमें. collective noun में इनके लावा आप लिख सकते हैं team, cluster, fleet, fleet कहते हैं बेड़ा, जैसे जहाजों का बेड़ा, team, cricket team, कोई से भी team इसमें आप कह सकते हैं, cluster कहते हैं जुर्मट को. तो आपको जो बहुत सारे सितारे खटे नजर आते हैं, उसको हम कहते है cluster of stars, अब हम इन nouns को sentences में use करेंगे, sentences को read करते हैं, unit number one, patience, countable noun, book, he is reading a book, वो एक किताब पढ़ रहा है, book का plural form होता है books, यह है countable noun, chair, he is sitting on a chair, इसकी plural form है chairs, यहनी इससे हम plural form बना सकते हैं, इसको हम count कर सकते हैं. carrots, carrot is a root vegetable, carrot एक ऐसी सबजी है जो के जमीन के अंदर उखती है, uncountable nouns, first, rice, rice is my favorite food, rice मेरी पसंदीदा खुराक है, rice चावल, अब rice को हम count नहीं कर सकते हैं, यह uncountable noun है, oil, oil is a liquid, oil एक माया हालत है, salt, add some salt in my soup, मेरे सूप में कुछ नमक शामल करें, salt, नमक यह uncountable noun है, collective nouns को read करते हैं, class, a class of student walked to the playground, एक class के तलबात playground में सेर के लिए गए, second, crowd, a crowd of people walked across the market, लोगों का रश मार्किट के सामने से गुजरा, अब crowd of people, यह collective noun है, last, flock, a flock of birds was flying in the air, परिंदों का जुण आसमान में उर रहा था, तो यहाँ पर इस sentences end होते हैं, उसके साथ ही हमारा countable, uncountable और collective nouns को topic भी end होता है, हमने इस unit, unit number one, patience में noun की five types पड़ी है, common noun, proper noun, countable noun, uncountable noun, and collective noun, अब स्टार्ट करते हैं, next topic, अब next topic स्टार्ट करते हैं, articles a and the, articles a और an, articles हमारे पास three है, इसमें the भी आता है, निकिन यहाँ पर उसका जिकर नहीं किया गया, कि मैं आपको इसको explain नहीं करवाऊंगी, हम फिल्हाल सिर्फ पड़ेंगे a and an के बारे में, articles के बारे में read करते हैं, a is used before a noun starting with a consonant sound, the article an is used before a word starting with a vowel sound, यह मैं आपको समझाती हूँ, टोटल हमारे पास twenty six alphabets हैं English language में, इन twenty six alphabets में five vowels हैं और जो remaining twenty one है, वो consonants हैं, vowels है, a, e, i, o, u, consonants है, मैं आपको consonants भी लिख देती हूँ, a यहाँ पर आ गया है, तो b, c, d, e यहाँ पर आ गया है, f, g, h, i यहाँ पर है, j, k, l, n, n, o, p, q, r, s, t, u, यहाँ पर है, यह v, w, x, y, z, यह अगर मैं count करूं अभी, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, तो यह twenty-one है, अब अगर कोई word in vowel sound से start हो रहा है, तो उससे पहले हम लगाएंगे, and, और अगर कोई word, consonant letter से start हो रहा है, तो उससे पहले हम लगाएंगे, अ, अब एक दफा फिर से इसको read करता है, ताके आपको यह clear हो सके, a is used before a noun starting with a consonant sound, आपको हम use करेंगे, उन nouns से पहले, जो के in consonant letter से start होते होंगे, और अन हम उन nouns से पहले लगाएंगे, जो in vowel letter से start होंगे, paragraph को read करते हैं, read the given paragraph and notice the use of articles, दिये वे paragraph को पढ़िए, और articles के इस्तिमाल पर war करें, there were dark clouds in the sky, अस्मान में काले बादल थे, I took an umbrella, मैंने एक umbrella ली, and walk to the market और market की तरफ गई, अब आप देख सकते हैं, umbrella एक noun है, जो के vowel sound से start हो रहा है, इसलिए उसके साथ an add किया गया है, I bought an ice cream, मैंने एक ice cream खरी दी, ice cream, I से start हो रहा है, जो के wobble letter है, इसलिए उसके साथ an add किया गया है, from the shop, shop से, I saw a cat, cat एक noun है, जो के consonant letter से start हो रहा है, इसलिए इसके साथ a add किया गया है, near a tree, tree, noun है, जो के consonant letter से start हो रहा है, इसलिए इसके साथ A add किया गया है Outside the shop, दुकान से बाहर She looked hungry वो बिल्ली भूकी दिख रही थी I bought a packet of biscuits and broke them into pieces मैंने एक packet लिया biscuits और उनके तुकडे कर लिये Packet एक noun है जो के consonant letter से start हो रहा है इसलिए इसके साथ A add किया गया है Then I gave these biscuits to her फिर मैंने बिल्ली को वो biscuits दिये She ate then thankfully और उसने वो biscuits खा लिये शुकरी अदा करते हुए तो यहां पर हमने यह paragraph पड़ा जिसमें हमने articles A and N का use देखा हमने देखा कि वर्वल लेटर से start होने वाले nouns से पहले N add किया जाता है और consonant letter से start होने वाले nouns से पहले हम A use करते हैं अब चलते हैं activity की तरफ आर्टिकल से related ही activity है इसको solve करते हैं Pick the correct options आपके सामने A और N लिये गए है इसको हमने tick करना है और उनको in blanks में fill करना है There is dash book on the table Book B से start हो रहा है जोके consonant letter है इसलिए इसके साथ हम add करेंगे A There is a book on the table Second Sarah had dash egg for breakfast Egg Egg noun है जोके vowel letter से start हो रहा है तो इसके साथ हम N add करेंगे She had an egg for breakfast उसने नाश्ते में अंडा खाया Next Please give me dash apple Apple noun है जोके vowel letter से start हो रहा है इसके साथ हम add लगाएंगे Please give me an apple बराए महरबानी मुझे एक save दे Last Maria is dash honest girl Honest noun है जोके start हो रहा है H से लेकिन जैसे के honest का H silent होता है तो हम second letter को देखेंगे वो है O और O है vowel letter इसलिए इसके साथ हम add लगाएंगे Maria is an honest girl Maria एक इमानदार लड़की है हमने articles को put करते वक्त silent letters का भी दिहान रखना है तो ये था हमारा topic articles A and add के बारे में अब हम चलते हैं next topic की तरह unit number one में grammar के portion में करूंगी के adjectives इसमें सिफ्ट या describing words होते क्या है adjectives are those words that provide additional information about noun यानी ये topic noun से related है noun यानी naming words और adjectives ऐसे अलफाज होते हैं जो के noun की मजीद वजाहत बियान करते हैं यहां पर अभी हम पढ़ेंगी के adjectives की बहत सारी types हैं यानी काफी सारी तरीकों से हम noun को मजीद define कर सकते हैं उसको मजीद explain कर सकते हैं तो इसको read करना start करते है Read the given sentences and notice the types of adjectives दिये वे जुम्लों को पढ़िये और types of adjectives यनि इसमें सिफ्थ की अकसाम को देखे यहाँ पर mid में लिखा हुआ है adjectives यनि इसमें सिफ्थ First color It describes the color of a noun यह noun के रंग के बारे में बताता है She bought a red dress अब यहाँ पर आप देखें dress noun है और यह मजीद उसको explain कर रहा है कि उसका color कैसा है red तो red इसमें adjective है ड्रेस इसमें noun है Second quality Quality यनि खुसूसियत It describes the characteristics of a noun यह noun की खुसूसियात बयान करता है Azlan is an honest child अब आजना noun है यह उसकी quality बयान की जा रही है कि अजनान कैसा है अजनान का nature honest है तो यह हो गया adjective और यह हो गया noun Third size यनि जिसामत It describes the size of a noun यह noun की जिसामत के बारे में बताता है They live in a big house वो बड़े घर में रहते हैं अब size में हम मजीद अलफाज यूस कर सकते हैं जैसे यहाँ पर big आया है तो हम small, tall, long, short यह सारे हम इसमें यूस कर सकते हैं तो adjective of size में noun की जिसामत के बारे में बताया जाता है Fourth है origin यनि अब्तिदा, असल या आगास कि किसी चीज की असल क्या है, उसकी अब्तिदा क्या है It describes where someone or something comes for adjective of origin हमें बताता है कि कोई शच्छ या कोई चीज कहां से आई है Maha is a Pakistani girl Maha noun है, Maha कहां से आई है She is a Pakistani girl Fifth, shape Shape यनि शकल It describes the shape of a noun ये noun की शकल के बारे में बताता है We have a round dining table हमारे घर में goal dining table है अब goal ये क्या है? ये shape है तो adjective of shape, noun की शकल के बारे में बताता है Sixth, quantity or number यनि तादाद या मिकदार It describes the quantity of a noun ये noun की quantity यनि तादाद या मिकदार के बारे में बताता है It answers the question और ये ऐसे सवलाद की जवाबात देता है How much, कितने और how many, या कितने How much मिकदार पूछी जाती है कि कितनी है How many, तादाद पूछी जाती है कि लोग या चीजे कितनी है There were many trees in the park पार्क में बहुत सारे द्रख थे तो यहाँ पर आपने देखा trees जो है ये noun है और many अब ये adjective of quantity और adjective of number है तो यहाँ पर हमने adjective की six types पढ़ी First, adjective of color, adjective of quantity, adjective of size, adjective of origin, adjective of shape and adjective of quantity और number adjective की और भी types हैं हम आगे उन मजीद types को भी पढ़ेंगे Teaching point को read करते हैं Explain the concept of articles A and N to students Explain all the types of adjective to students by sharing more examples Teaching point में बताया गया है कि बच्चों को articles के बारे में समझाएं और second point में बताया गया है कि बच्चों को adjective की सारी types के बारे में बताया हैं उनको मजीद examples दे अब चलते हैं next page, page number 10 की तरह यहां पर activity है adjectives से related इसको read करना स्टार्ट करते हैं Put the following adjectives in the correct boxes नीचे आपको word bank दियावा है यह सारे जो है यह adjectives है नीचे आप देख सकते हैं कि जो types हमने भी पड़ी है page number 9 पर वही सारी types यहां पर लिखी गई है और हम से कहा गया है कि इन adjectives को उनके respective boxes में लिखें अब हम kind के बारे में देखेंगे कि यह किस category में fall करते हैं तो उसी के according हम इनको boxes में लिखेंगे First intelligent यनी जहीन यह है quality किसी की खुसूसियत बियान की जा रही है कि वो intelligent है वो जहीन है तो intelligent को हम लिखेंगे adjective of quality के box में Next large यनी बड़ा इसको हम लिखेंगे adjective of size के box में Next black काला यह color है तो इसको हम adjective of color के box में लिखेंगे Next few चंद यह quantity दिखाई जा रही है तो इसको हम quantity के box में लिखेंगे Next round goal यह है adjective of shape इसको हम adjective of shape के box में लिखेंगे Next American अमरीका तो इसको हम लिखेंगे adjective of origin के box में Next Chinese यह origin दिखाया जा रहा है इसको हम adjective of origin के box में लिखेंगे Next oval oval यह अंडे की जो shape होती इसको oval कहा जाता है इसको हम shape के box में लिखेंगे Next one adjective of quantity short adjective of size truthful adjective of quality truthful यह नहीं सच्चा Last yellow यह color है तो इसको हम adjective of color के box में लिखेंगे यह जो background में color है यह yellow color है तो यहां पर हमने 12 words देखे और फिर हमने उनको उनके respective boxes में लिखा एक तफ़ा इनको फिर से revise करते हैं Adjective of quality के box में हमने लिखा intelligent यानि जहीन, truthful, सच्चा Adjective of shape के box में हमने लिखा round, gold, oval यह अंडे की तरह शकल होती है Next adjective of color रंग के बारे में तो black और yellow हमने इसमें लिखा Next adjective of origin इसमें किसी की असल या इक्तिदा दिखाई जाती है तो इसमें हमने लिखा American and Chinese Next adjective of size इसमें जिसामत के बारे में बताया जाता है Large, बड़ा, short, छोटा Next adjective of quantity तादाद या मिक्तार दिखाई जाती है Few, chunk, one, egg तो यहां पर हमारा adjectives का topic end होता है इसमें हमने adjectives के बारे में पढ़ा और उसकी different types को हमने देखा हमने इसकी कुछ examples देखी और साथ ही उसकी activity को solve किया अब चलते हैं next topic की तरह Writing यहां से writing का portion start हो रहा है यहां से language focus का portion end हो चुका है Writing, लिखना Learning to write, लिखना सीखिए Question number one Read the given words with their syllable division यह topic है, syllables का सबसे पहले हम syllable को देखेंगे कि syllable क्या है syllable is a part of word that has one और more vowel sounds यहनि जब किसी एक word में एक से जादा वोवल्स आ जाएं तो हम उन वोवल्स की basis पर उनको डिवाइट करते हैं और वो हमारे पास syllables बन जाते हैं कुछ words हमारे पास single syllable भी होते हैं और काफी सारे ऐसे words हैं जिनको हम multi syllable कहते हैं यानि उन में एक से ज्यादा syllable होते हैं आज जो हमारा topic है वो multi syllables के बारे में है रीट करते हैं कि multi syllable क्या होते हैं multi syllable words have more than one syllable ऐसे आलफास जिन में एक से ज्यादा syllables मौझूद हो उनको multi syllable कहा जाता है इनको रीट करते हैं रीट थे given words with their syllable division words, syllable division, number of syllables word को रीट करते हैं और देखते हैं कि इनको divide कैसे किया गया है और इनमें कितने number of syllables हैं first model, mod, al, mod में आप देख सकते हैं इसमें o vowel है जबके al में e vowel है इसमें number of syllables two हैं next tolerance, tolerance आप देख सकते हैं हर syllable में vowel sound मुझूद है three syllables, personality, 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 five syllables forgiveness, forgiveness, three syllables, beautiful, beautiful, three syllables इनकी meanings में आपको लेख देती हूं model, नमूना, tolerance, बरदाश्ट, personality, शखसियत, forgiveness, माफी, beautiful, खुबसूरत तो यहां पर हमने पढ़ा multi syllables के बारे में नीचे हमारे पास इसी से related activity दीवी है, इसको read करते हैं divide the given words into their syllables and also write the number of syllables in your notebook then write multi syllabic words on your own यहां पर बताया गया है कि हमारे पास कुछ words दिये गए हैं जिनको हमने divide करना है, यानि multi syllable words है इनकी syllables को हमने अलग-अलग करना है और हमने देखना है कि इनमें कितने syllables हैं और फिर हमने कुछ multi syllabic words खुद से भी लिखने हैं यहां पर जो words दिये गए हैं पहले इनको करते हैं फिर्स्ट है वेजटेबल इसकी syllabic division करते हैं वेज-ई-टे-बल यानि इसमें one, two, three, four syllables हैं नेक्स्ट प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट इसमें two syllables हैं complete, complete, two syllables next, computer, computer, three syllables last, mountain, mountain, two syllables यहां पर आप देख सकते हैं कि जितने syllables में मैंने इनको डिवाइट किया है हर एक में wobble sound मौझूद है अब हमने कुछ multi-syllabic words खुद से लिखने हैं अब वो लिखते हैं यहीं पर कुछ words मैं आपको लिख देती हूँ teacher इसमें two syllables हैं sister इसमें two syllables हैं tell, e, phone इसमें three syllables हैं grand father इसमें three syllables हैं इसमें भी three syllables हैं तो यहां पर मैंने आपको कुछ multi-syllabic words लिख कर दिये हैं इसको आप अपनी notebook पर लिख सकते हैं अब page number 10 पर दीवे teaching point को read करते हैं recall the concept of syllables to students tell them that combinations of more than one unit of sound in a language are called multi-syllabics यह आपके पास multi-syllabics की definition भी आ गई है यहां teaching point में बताया गया है कि बच्चों को syllables का topic फिर से दोहराएं syllables का topic आप KG nursery से पढ़ते आ रहे होंगे class 1, class 2, class 3, class 4 इन सारी English की books में आपको syllables का topic पढ़ाया जा चुका है secondly आपको यहां पर multi-syllabics की definition बताई गई है कि जब किसी एक word में unit of sound एक से ज़्यादा हो जाए तो उनको हम multi-syllabics रहते हैं अब चलते हैं next page, page number 11 की तरफ question number 3, read the first paragraph of the lesson carefully सबक में दिया गया first paragraph एहतियाद से पढ़िये write its topic sentence उसका topic sentence लिखे and supporting details in your notebook also write its main idea in your own words और उसका main idea अपने पाज में लिखिये using correct capitalization, punctuation and spelling सही spelling के साथ सही punctuation यनि रमुज और काफ का इस्तिमाल करते हुए और capitalization जो हम capital ABC लिखते हैं उसकी बात की जा रही है तो अब हम वापिस चलते हैं lesson की तरफ और first paragraph को read करेंगे lesson है page number two पर first paragraph है इसका यहां से लेकर यहां तक यह first paragraph है इसको read करना start करते हैं everyone in the world needs some inspiration we get inspired and make someone our role model or ideal to be followed in the same way I have my own role model too who is none other than इसमें topic sentence है everyone in the world needs some inspiration यह है इसका topic sentence यहनी इसमें main theme बताया गया है कि दुनिया में हर किसी को किसी मिसाल की जरूरत होती है अब जब मैं यहां से read करना start करूं that we get inspired and make someone our role model or ideal to be followed in the same way I have my own role model too who is none other than हजरत मुहम्मद, रसूलौला, खातिम, नभी, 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 वाला, आली, वास्हाब, यह है supporting details जो कि इस topic sentence को support कर रहे हैं topic sentence में हमने पढ़ा कि दुनिया में हर किसी को किसी मिसाल की जरूरत पड़ती है तो supporting details में उसी बात को मजीद वज़ात से बयान किया गया कि हम किसी से मतासर होते हैं और फिर उसको अपनी मिसाली शख्सियत बना लेते हैं और मेरी अपनी जिन्दगी में भी मेरी पसंदीदा मिसाली शख्सियत है जो कोई और कोई नहीं बलकि हजरत मुहमत सल्लाह लाहिवाली वासलम है वापिस चलते हैं page 10 की तरह हमसे कहा गया था कि topic sentence, supporting details और main theme लिखने का भी कहा गया है तो main theme में आपको यहीं पर लिख देती हूं importance of a role model in one's life किसी की जिन्दगी में किसी मिसाली शख्सियत के होने की एहमियत यैनि कि किसी की जिन्दगी में role model की क्या importance है वो क्यों जरूरी है, उसकी क्या एहमियत है role model की importance यह है कि हम उसही को follow करते हैं हम उनसे inspire होते हैं और उनीकी qualities अपने अंदर लाने की कोशिश करते हैं और वहिसियत मुसल्मान जैसे कि मेरी favorite personality हजरत मुम्मद ﷺ है आप में से भी जिन लोगों की favorite personality रसूल ﷺ है तो ये एक बहुत अच्छी बात है क्योंकि ये हमारी इस दुनिया और आने वाली दुनिया में कामियाबी का रस्ता है तो ये हमारा topic end होता है जिसमें हमने topic sentence supporting details और main idea के बारे में उपड़ा साथ ही हमने capitalization, punctuation और spellings का भी खियान रखा अब चलते हैं next topic की तरफ जो के है creative writing creative writing के portion में topic है हमारे पास write some good qualities good qualities which you can show जो के आप दिखा सकते है in school, school में और classroom या अपने classroom में also write in your notebook how they would help you in becoming a better person और अपनी notebook में ये भी लिखे कि इन good qualities को गर आप adopt करते हैं तो इस से आप एक better person यनि एक बहतर शखसियत आपकी कैसे बन सकती है use correct capitalization, punctuation and spelling सही capitalization, punctuation and spelling का ख्याल रखे नीचे आप देख सकते हैं आपको एक mind map दिया गया है mid में लिखा है good qualities अच्छी खुसूसियात और यहाँ पर आपके पास four boxes दिये गए हैं यहाँ पर हमने four ऐसी qualities लिखनी है जो कि हम अपने school में और classroom में अगर adopt करें वो आदते हम अपना लें तो हम better person बन सकते हैं तो यहाँ पर मैं आपको four qualities लिखकर देती हूँ first treating others with love and equality दूसरों के साथ सलूक करना मुहबत और बराबरी के साथ equality में आपको लिखके दी है यह बहुत important है जब आप class यह school में होते हैं तो किसी को भी कम तर न समझे किसी को भी हकीर न समझे school के gate के अंदर आ जाने के बाद तमाम बच्चे एक जैसे हो जाते हैं ना कोई अमीर रहता है ना गरीब ना छोटा ना बड़ा सब की एक ही importance होती है सब एक जैसे piece देते हैं सब एक जैसे मेहनत करते हैं सब ने same uniform पहना होता है तो school और classroom में रहते वे आपने सब के साथ equality यह बराबरी का सुलूग करना है second by following rules यनी कवानीं की पावंदी करना उसकी पैररी करना आपको जो school में rules बताये गए है classroom में आपने उसका ख्याल रखना है जब आपसे कहा जाता है कि आपने show नहीं करना तो आपने खामोश बैठना है जो break time है उसी में आपने बाहर जाना है आपने आपने classroom में बैठे रहना है इसके इलावा हर school के different rules होते है तो हर बच्चे को चाहिए कि वो उन rules को follow करें क्योंकि ये rules आप ही की बलाई के लिए बनाए जाते हैं third point always being honest and truthful हमेशा इमानदारी और सच्चाई का साथ देना हमेशा आपने honest रहना है इमानदार और हमेशा सच मोलना है last keep trying even if it's hard or difficult आपने मुसलसल कोशिश करनी है फिर अगरचा कोई काम सख्त क्यूं न हो मुश्किल ही क्यूं न हो आपने टीचर की डांट से this hurt नहीं हो न वो आपको आपकी बेहतरी के लिए डांटती है तो जो काम आपको दिया जाता है सबसे पहले आप कोशिश किया करें कि स्कूल से घर तब तक मत जाए जब तक कि आपको पढ़ाया जाने वाला टॉपिक आपको समझ ना आ जाए आप स्कूल में इसी लिए आते हैं कि आप कुछ सीखें, कुछ पढ़ें आप रोज घर जाते वे सोचा करें कि आज आपने स्कूल में क्या सीखा है और अगर कोई ऐसा टॉपिक है जो कि आपको स्कूल में समझ नहीं आ रहा तो अपने पेरिंट से पूछें अगर आप टूशिन जाते हैं तो टूटर से पूछें वरना आज कर यूट्यूब पर आपको हर तरह का हर टॉपिक पर लेक्चर मिल जाता है आप यूट्यूब से भी हल्प ले सकते हैं इन शॉट मेरे कहने का मकसद ये है कि आपने किसी भी चीज से डरना नहीं है कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो कि आप सीख नहीं सकते कुछ भी इंपॉसिबल नहीं है तो यहां पर मैंने आपको ऐसी 4 good qualities बताई हैं जिनको आप अपने class या अपने school में अडॉप्ट करें तो आप एक better person बन सकते हैं अब teaching point रीट करते हैं गाइड students in writing a main idea जो main idea में आपको लिख के दिया है इसकी बाद की जा रही है कि बच्चों को guide करें कि वो ये main idea लिख सकें ask them to use the learnt rules while writing a paragraph और जो rules आप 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 अपने जिएक करा चुके हैं topics sentence और supporting details की बाद की जा रही है उसको हम आप अपने यूनिट नमबर वन में details से पर चुके हैं मैंने आपको Class 4 की बुक भी दिखाई थी, उसमें भी मैंने आप से कहा था कि उसको वापिस कंसल्ट करें, वहाँ पर ज्यादा डीटेंड दीवी है, तो यहाँ पर हो बात की जा रही है कि बच्चों से topic sentence और supporting details और main idea वाला topic, बच्चों की help करें कि वो topic वो खुद से solve करें Note, while designing any formative or submittive assessment in case of questions from any Islamic topic, alternate question be given for minority students यह teachers के लिए एक बहुत important point है, यहाँ पर बताया गया है कि अगर आप Class में बच्चों से कोई test लेते हैं, Class में normally जो test किया जाता है या अगर आप कोई final exam बच्चों से ले रहे हैं और उस में कोई question Islamic topic से related हो तो जो minority students याई ऐसे बच्चे जो Islam से तालुक नहीं रखते बलके उनका मख़ब change है, तो उनके लिए आप alternate question याई कोई मतबादल सवाल दीजिए याई आप उनको अपने मख़ब से related कुछ topic दीजिए, या अगर आपको उनके मख़ब से मदलक मालुमात नहीं है तो आप उनको इखलाकियात याई ethics पर topic दे सकते हैं और ये rule government schools में applicable है कि अगर किसी class में, किसी school में minority students मौजूद हैं तो उनको ethics याई इखलाकियात का subject पढ़ाया जाएगा अगर वो इसलामियात पढ़ना नहीं चाहते या कोई भी Islamic topic हो, किसी भी book में आजाएं तो उनके लिए आपने alternate question लेना है यहाँ पर हमारा teaching point end होता है और इसके साथ ही हमारा unit number one end होता है unit number one patience, हमने इसकी lesson की reading की, हमने उसके pre-reading, while reading और post reading questions को cover किया उसके बाद हमने oral communication, reading and critical thinking, language focus और writing के topics को cover किया जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काईली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताके हराने वाली वीडियो आपको timelly बिल सके, thank you